हेलो वेलकम दोस्तों, Devbhoomi Education Point में आपका स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन आई है आज, जो संविदा कर्मचारी हैं, संविदा कर्मी हैं, इन लोगों के नियमितीकरण के लिए आंकड़े जुटा रही है, यानी कि इनको नियमित नियमित किया जाएगा। तो नियमितीकरण नियमावली से पहले होमवर्क शुरू कर दिया गया। शासन ने जो भी कर्मचारी हैं इन लोगों का ब्यौरा मांगा है। तो इसको समझ लेते हैं पूरा डिटेल में, जितने भी जैसे उपनल से है, पीआरडी है या तदर्थ हैं, वर्क चार्ज, दैनिक वेतन, कार्य प्रभावित, ये सारे इन लोगों का ब्यौरा मांगा है। तो इनके ब्यौरे के आधार पर जो है इनको नियमित किया जाएगा। हालांकि इसमें पहले High Court ने इसमें पहले ही कह दिया कह दिया जा चुका था कि इनको नियमित कर दिया जाए, यानी कि नियमित करने के आदेश दे दिए गए थे। तो अब ये प्रक्रिया होने जा रही है। थोड़ा सा समझ लेते हैं इस रिपोर्ट को पूरी। राज्य सरकार ने विभिन्न विभागों, निगमों में संविदा आउटसोर्स कर्मचारियों का आंकड़ा जुटाने का काम शुरू कर दिया है। ठीक है, तो इस होमवर्क को शासन स्तर पर तैयार हो रही संविदा कर्मचारी नियमितीकरण नियमावली से जोड़कर भी देखा जा रहा है। Uttarakhand में मौजूदा समय में संविदा आउटसोर्स कर्मचारियों का एक संभावित जो आंकड़ा है वो लगभग चालीस हजार के करीब माना जाता है, लेकिन सटीक संख्या शासन के पास भी नहीं है। इसके लिए इस बार विभाग वार काम कर रहे हर तरह के कर्मचारी का डेटा जुटाया जा रहा है। कार्मिक विभाग के निर्देश के स्थान निर्देश पर जो है स्थायी कर्मचारियों के अलावा तदर्थ वर्क चार्ज वर्क चार्ज दैनिक वेतन, कार्य प्रभार या संविदा उपनल, पीआरडी, स्वयं सहायता समूह कर्मचारी के साथ ही ठेका कर्मचारियों की असल संख्या जुटाई जा रही है। अब देखिए इतने सारे लोगों का जो है यहाँ पर असल डेटा जुटाया जा रहा है। ठीक है, इसमें देखना होगा जो है ये काम कितनी जल्दी हो पाता है और इसमें क्या रहती है चीज़ें। High Court विभिन्न आदेशों में संविदा समेत उपनल कर्मचारियों को भी नियमित करने के आदेश कर चुका है। नियमितीकरण के साथ ही समान काम पर समान वेतन, देखिए नियमितीकरण के साथ ही समान काम और समान वेतन के आदेश भी जारी हुए हैं। इस क्रम में ऊर्जा निगम में पांच उपनल कर्मचारियों को समान काम का समान वेतन मिल रहा है। आदेश के अनु के बाद ही शासन स्तर पर नियमितीकरण नियमावली पर काम भी शुरू हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज़ हुई है। जो आनंद बर्धन है, अपर मुख्य सचिव कार्मिक, तो उनका कहना है कि राज्य में संविदा आउटसोर्स कर्मचारियों की असल संख्या क्या है, इस पर एक डेटा तैयार किया जा रहा है, लेकिन इन कर्मचारियों की असल संख्या की सटीक जानकारी उपलब्ध रहे। नियमितीकरण नियमावली में सिर्फ संविदा कर्मचारियों को ही लिया जाएगा। ये सबसे महत्वपूर्ण है। जो नियमितीकरण नियमावली में है इसमें केवल संविदा कर्मचारियों को ही लिया जाएगा। ठीक है, ये ध्यान देने वाली बात है। आउटसोर्स, अब ये आंकड़ा जो है सबका डेली वेज जो है और बाकी हैं, इन सब का आंकड़ा लिया जा रहा है, लेकिन जो नियमितीकरण होगा वो किसका होगा, लेकिन केवल जो संविदा कर्मचारी हैं उन लोगों का ही नियमितीकरण यहाँ पर होगा। एक मुख्य अपर सचिव का कार्मिक का कहना है। आउटसोर्स कर्मचारियों के नियमितीकरण की अभी कोई नियमावली नहीं है।
ठीक है, जो आउटसोर्स कर्मचारी उनकी नियमितीकरण का कोई अभी इस समय वो नहीं है, आ, कोई नियमावली नहीं है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में ये केस लंबित है। वन विभाग के वर्क चार्ज कर्मचारियों के नियमितीकरण से जुड़े केस सुप्रीम कोर्ट में अभी इस समय वन विभाग के कर्मचार्ज कर्मचारी जो हैं उनके जो केस है, ठीक है, वो अभी यहाँ पर लंबित है। कहाँ पर? सुप्रीम कोर्ट में दोस्तों। ठीक है, और अंतिम चरण कोर्ट में सुनवाई अंतिम चरण में है। इसी केस के बाद कैबिनेट ने जो है सुबोध उनियाल की अध्यक्षता में एक उप समिति भी गठित की है। सु, सुप्रीम कोर्ट में ही उपनल कर्मचारियों के नियमितीकरण से जुड़े प्रकरण में भी सुनवाई लंबित है। अब यहाँ ऊर्जा सेक्टर में सबसे अधिक आउटसोर्स कर्मचारी हैं। तो आउटसोर्स कर्मचारियों की दोस्तों, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, आउटसोर्स कर्मचारियों के लिए यहाँ पर अभी नहीं आ, कोई बना है, तो केवल जो संविदा कर्मचारी हैं उन लोगों के लिए ही ये बनी हुई है। ठीक है, ऊर्जा के तीनों निगमों उपनल, पीआरडी समेत स्वयं सहायता समूह के कर्मचारी की कुल संख्या पाँच हजार के करीब है। ठीक है, तो ये कितने हैं लगभग दोस्तों? पाँच हजार के करीब ये संख्या है। इसमें सबसे अधिक संख्या में तीन हजार के करीब उपनल कर्मचारी हैं, सबसे अधिक। ठीक है, इनके अलावा स्वास्थ्य विभाग में तीन हजार उपनल, पीआरडी आउटसोर्स कर्मचारी, पेयजल में आउटसोर्स ठेका कर्मचारी की संख्या दो हजार के करीब है। नियमितीकरण के लिए कर्मचारी संगठन बनाए हुए सरकार पर दबाव। तो ये कर्मचारी संगठन जो है इन्होंने नियमितीकरण के लिए क्या किया है, सरकार पर दबाव बनाया हुआ है। संविदा आउटसोर्स कर्मचारियों के नियमितीकरण को लेकर प्रदेश के सभी कर्मचारी संगठन दबाव दबाव बनाए हुए। राज्य कर्मचारी संयुक्त परिषद, राज्य निगम कर्मचारी महासंघ, राज्य निगम कर्मचारी अधिकारी महासंघ, मिनिस्ट्रियल एसोसिएशन, विद्युत अधिकारी कर्मचारी संयुक्त संघर्ष मोर्चा ने जल्द नियमितीकरण प्रक्रिया पूरी किए जाने की मांग की है। वहीं विद्युत संविदा एकता मंच के बैनर तले आंदोलन भी जारी है। तो ये एक इंफॉर्मेशन आई है। अब जो है यहाँ पर लगता है कि इनकी मांगें पूरी होने वाली हैं और ये जो प्रक्रिया है ये पूरी होने वाली है। इसमें नियमितीकरण की प्रक्रिया पूरी होने वाली है, जैसे कि ये पूरा ब्यौरा मांगा गया है अभी फिलहाल। तो दोस्तों इस पर आप लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, क्या राय है, क्या आप सोचते हैं इस बारे में, कमेंट करके आप लोग ज़रूर बताएं। वीडियो को शेयर करें बाकी लोगों तक, आपके इस साथियों तक। इस वीडियो में इतना ही है। आ, हम कोई नई जानकारी के साथ नई वीडियो मिलेंगे। हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद।